Hello students, uh, we will start question number three. Very important question है स्टूडेंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट कहेंगे इसको। सो exercise 12.1 question number three है। ये फिगर गिवन है हमारे पास। uh, डी डिपिक्ट करती है एक आर्चरी टारगेट। ये आर्चरी का टारगेट है, marked with its five scoring regions. Five scoring region है from the centre outward, centre से आउटवर्ड की तरफ को क्या क्या है? Gold, red, blue, black and white. Red, gold, I mean gold, red, blue, blue, black and white, right. ये इस टाइप से गिवन है स्टूडेंट्स। सो इसमें डायमीटर जो है रीजन का representing gold score is 21 centimetre. So starting की अगर हम बात करेंगे तो डायमीटर कितना होगा? 21 सेंटीमीटर। अगर हम रेडियस की बात करेंगे तो डी अपॉन टू होता है, that is 21 upon two, it's mean 10.5 centimetre. Radius हमारे पास जो गोल्ड की रेडियस है वो zero ten point five centimetre हो जाएगी, राइट। आगे each of the other bands is 10.5 centimetre wide. मतलब क्या हुआ कि ये बाकी जितने भी हैं वो सब 10.5 सेंटीमीटर वाइड है, राइट। ये भी, ये भी 10.5, ये भी 10.5, मतलब सबके सब 10.5 मीटर वाइड है। Find the area of each of the five scoring regions, सभी का एरिया फाइंड करना हमें, राइट। सो देखिए कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले अगर हम गोल्ड की बात करते हैं, area of gold. So area of gold you can find simply. So area of gold की अगर हम बात करेंगे, so area of gold, gold के अगर एरिया की बात करेंगे तो सिंपली क्या हो जाएगा, pi r square, right. So pi है हमारे पास twenty two upon seven and radius कितनी है हमारे पास 10.5 और multiply by ten point five, right. Seven से डिवाइड कर देंगे, सेवन वन ज़ार सेवन, थ्री सेवन फाइव ज़ार thirty five. So twenty two के मल्टीप्लाई वन पॉइंट फाइव से करेंगे और फिर टेन पॉइंट फाइव से, twenty two, one point five and ten point five, okay. So students multiply अगर हम करेंगे तो ट्वेंटी टू की वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई, इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं स्टूडेंट्स, राइट। सो ट्वेंटी टू की मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट फाइव से तो ये हो जाएगा thirty and thirty, that is zero three three, right. Point one number के आफ्टर थर्टी थ्री हो जाएगा। अब इस थर्टी थ्री की मल्टीप्लाई किससे करेंगे हम, टेन पॉइंट फाइव से, I mean ten point five की थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्योंकि वन हंड्रेड फाइव थ्री जा कितने होते हैं, थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टीन, और फिर से थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टीन हो जाएगा। तो ये फाइव, ये सिक्स, ये four and three, point one number के after. So your answer three hundred and forty six point five centimetre square. Meaning area of gold हमारे पास three hundred and forty six point five centimetre square हो गया, ओके। देखिए अब इसमें आगे इसने क्या कहा क्वेश्चन है कि जो Each of the other band is 10.5 centimetre wide, मतलब इसकी जो विड्थ है वो 10.5 सेंटीमीटर है। मतलब अगर हमें रेड का फाइंड करना है, सो रेड का फाइंड करने के लिए ये जो टोटल है हमारे पास, टोटल रेडियस फाइंड करेंगे इसके हम। टोटल रेडियस कितनी होगी, देखिए गोल्ड की रेडियस कितनी थी 10.5, अब इस पूरे की रेडियस कितनी हो जाएगी 10.5 और प्लस कर देंगे, right. So radius of red, radius of red, अगर रेड वाले की रेडियस की फाइंड करने की बात करेंगे सो कितनी हो जाएगी वो, अभी आपको बताया 10.5 प्लस 10.5 कितना हो जाएगा 21 सेंटीमीटर। एक बात का और ध्यान रखेंगे, ये 21 सेंटीमीटर पूरे रेड का है, ओनली रेड का नहीं है, इसमें रेड और गोल्ड दोनों आ रहा है, राइट। अगर हमें रेड का एरिया फाइंड करना है, so area of red find करने के लिए क्या करेंगे, area of full, area of full red with gold minus area of gold कर देंगे, राइट। क्लियर, ये बात समझ में आ गई होगी। So area of red, red का अगर हमें एरिया फाइंड करना है, so area of red with gold, red with gold minus area of gold, gold का एरिया माइनस कर दीजिए तो रेड का हमारा एरिया आ जाएगा। Okay, so area of red with gold formula वही होता है, पाई आर, और रेड की बात की है तो R square, pi R R minus area of gold already हम फाइंड कर चुके हैं, वो कितना था हमारा 346.5। सो पाई हमारे पास क्या है 22/7, रेडियस जो गोल्ड की रेड की बात करेंगे वो 21 है, इसमें 21 मल्टीप्लाई बाय 21 माइनस 346.5, 7 से इसको डिवाइड करेंगे स्टूडेंट्स, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन, ये हो जाएगा 66 मल्टीप्लाई बाय 21 माइनस 346.5। ओके, इसकी मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए मल्टीप्लाई क्या आएगी इसकी, ये है 21 की मल्टीप्लाई किससे करेंगे 66 से, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और यही हमारा ये हो जाएगा। तो six eight three one, it's mean one three eight six minus three hundred and forty six point five, three hundred and forty six point five, point लगाकर जीरो बढ़ा लेंगे, ये 5 हो जाएगा स्टूडेंट्स। यहाँ पर बचेगा हमारा, अ, 9, क्योंकि 15 बचेगा, 15 में से 6 जाएंगे 9, यहाँ पर 7 में से 4 जाएंगे 3, आफ्टर that 9, right. सो ये हो जाएगा हमारा, नहीं सॉरी, यहाँ तो हमारा सिंपली हो गया था, ये तो 10 आ जाएगा हमारा, 1039, क्या आ जाएगा 1039.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, तो आप समझ गए होंगे रेड का एरिया हमारा फाइंड हो गया है। अब अगर हमें सपोज कीजिए ब्लू का एरिया फाइंड करना है, तो ब्लू के एरिया के लिए क्या करेंगे, सबसे रेडियस कितनी हो जाएगी, ये 10.5, ये भी 10.5 और ये भी 10.5, कितना हो जाएगा, अ, 10.5, 10.5, 21 एंड 10.5, ये हो जाएगा 31.5, राइट। तो कैलकुलेशन है स्टूडेंट्स, अगर आप कैलकुलेशन सही से कर लेंगे तो क्वेश्चन टफ नहीं है और इम्पोर्टेंट है। I mean calculation ही है बस इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं है, राइट। सो अब हम बात करते हैं Now radius of, radius of किसकी, blue, blue with red and gold, red and gold दोनों की कितनी हो जाएगी, देखिए 21 पहले था प्लस 10.5 और प्लस कर देंगे, ये हो जाएगा 31.5 सेंटीमीटर, राइट, 31.5 सेंटीमीटर। सो अब हमें क्या फाइंड करना, area of blue, area of blue, तो ब्लू का एरिया फाइंड करना है स्टूडेंट्स, क्या कर देंगे, area of blue with red and gold minus area of red and gold, right. एक सिंपल मैं आपको बताऊंगा, मैं अभी आपको, देखिए blue with red and gold, तो ये हो जाएगा pi R B square minus red and gold का जो एरिया होगा उसको क्या लिखेंगे, पाई, अ, रेड एंड गोल्ड। यहाँ पर जो हमारी रेडियस होगी वो क्या होगी, देखिए मैं सिंपली, अ, ये फॉर्मूला मत लगाइए, इसको सिंपली कीजिए, मैं सिंपली आपको बता देता हूँ क्या हो जाएगा। पाई कितना है हमारे पास, 22/7, रेडियस कितनी होगी रेड एंड गोल्ड की, ये बताया हमने 31.5 होल स्क्वायर, राइट। और इसकी कितनी हो जाएगी, 22/7, बस ये 31 है, वो कितनी हो जाएगी, 21 स्क्वायर। सिंपली करना है, यहाँ 31.5 और यहाँ पर 10.5 कम होता रहेगा, राइट। इसका इसको माइनस कर देंगे तो सिंपली हमारा वो बच जाएगा, अ, ब्लू का, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं, 22/7 multiply by 31.5 multiply by 31.5 minus 22/7 and multiply by 21 multiply by 21। 7 से कट कर देंगे, सेवन फोर जार twenty eight and seven five jar thirty five, seven से ये 3 हो जाएगा, राइट। इनकी मल्टीप्लाई करते हैं, सो कैलकुलेशन करते हैं स्टूडेंट। ये 4.5 की मल्टीप्लाई किससे करेंगे हम, 22 से, तो ये हो जाएगा 90 एंड 90 that is 99 हो जाएगा हमारा, राइट। अब 99 की मल्टीप्लाई 31.5 से करेंगे, 31.5 से मल्टीप्लाई करेंगे 99 की, कितना जाएगा, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर नाइन वन जा nine four thirteen carry one and nine three जा ट्वेंटी सेवन एंड नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर नाइन वन जा nine four thirteen carry one, nine three जा ट्वेंटी सेवन वन ट्वेंटी एट, ये हो जाएगा 2835, राइट। सो इसको सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स, ये 8, ये eight three eleven carry one, eight to ten one eleven और ये 3, राइट। पॉइंट हमारा 1 के आफ्टर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ये हमारा three one one eight point five हो गया और इनकी मल्टीप्लाई करते हैं, ये सिक्सटी सिक्स की मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन से करेंगे, ओके, सिक्स सिक्स और ये टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, वन थर्टीन और ये six eight three one, इसमें वन थ्री एट सिक्स हो जाएगा, ये पॉइंट कुछ नहीं आएगा इसमें, सो वन थ्री एट सिक्स। अब इसको माइनस कर देंगे स्टूडेंट, ओके, सो स्टूडेंट्स इसको माइनस करके आ जाएगा one seven three two point five centimetre square. It's mean ये ब्लू का एरिया आ गया हमारा, राइट, एरिया ऑफ ब्लू, ये हमारा आंसर हो गया। ये ऊपर हमारा, अ, रेड का भी फाइंड हो गया था हमारा, राइट। देखिए स्टूडेंट्स, अ, अब क्या करेंगे, इससे जो नेक्स्ट पार्ट हम सॉल्व करेंगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पर थर्टी वन पॉइंट फाइव लिया है, इसमें टेन पॉइंट फाइव प्लस करेंगे। सो थर्टी वन, अ, पॉइंट फाइव में टेन पॉइंट फाइव प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी टू। तो यहाँ पर फोर्टी टू स्क्वायर करेंगे और यहाँ पर थर्टी वन पॉइंट फाइव करेंगे, तो थर्टी वन पॉइंट फाइव का अभी हमने फाइंड किया था, ये आया था हमारा, राइट, ये वाला। तो फोर्टी टू वाले में से इसको माइनस कर देंगे तो सिंपली हमारा आंसर आ जाएगा। आगे के पार्ट आप सेल्फ कर सकते हैं, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में पता कर सकते हैं, ओके। वैसे कैलकुलेशन ही है, आप इजीली कैलकुलेशन कर सकते हैं, ओके।